Hello guys, welcome back to education IQ. I hope आप सब अच्छे होंगे। तो आज का जो हमारा the Hindu editorial article है वो है a new troika for India's north east region. अब ये ट्रॉयका क्या होता है, इसका मीनिंग मैं आपको पहले बता देता हूँ। ट्रॉयका का मीनिंग होता है तीन चीज़ें, जिसमें तीन चीज़ें इन्वॉल्व हो, ठीक है। तो क्या है, एक न-, तीन देशों का ग्रुप बना हुआ है, इंडिया, बांग्लादेश और जापान, ठीक है। ये मिलके काम कर रहे हैं नॉर्थ ईस्ट रीजन में। जो नॉर्थ ईस्ट रीजन है ना इंडिया का, वहाँ पे ये मिलके काम कर रहे हैं डेवलपमेंट के लिए। उसी के ऊपर हम लोग जो है वो बात करेंगे। तो इंडिया के जो नॉर्थ ईस्टर्न के लिए जो ये तीन लोगों की जो कंट्रीज़ की जो मेंबरशिप बनी हुई है ना, मतलब एक दूसरे के साथ जो ये कंट्रीज़ जुड़ी हुई हैं डेवलपमेंट पर्पज़ के लिए, उसके ऊपर हम लोग जो है वो बात करेंगे। तो एक नोटबुक लेके बैठना, कोई भी डिफ़िकल्ट वर्ड मीनिंग कुछ भी आएगा उसको आप लोग नोट करते जाना। तो मैं आपको इस PDF से नहीं पढ़ाऊँगा, इसको मैंने कन्वर्ट किया हुआ है अपनी PDF फॉर्म में। उसमें मैंने इंपॉर्टेंट वर्ड्स को हाईलाइट किया हुआ है, इंपॉर्टेंट टर्म्स को हाईलाइट किया हुआ है आपके लिए, ठीक है। तो वहाँ से हम लोग जो है वो पढ़ेंगे। तो स्टार्ट करते हैं आज का the Hindu editorial article without any time waste. तो ये रही मेरी PDF, इसको मैंने अपनी PDF फॉर्म में कन्वर्ट किया हुआ है, आपके लिए मैंने आसान कर दिया है, जो भी इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं उनको मैंने हाईलाइट किया है, ठीक है। तो क्या लिखा हुआ है, The region comprising India's eight northeastern states Arunachal, Assam, Manipur, Meghalaya, Mizoram, Nagaland, Tripura and Sikkim is undergoing dramatic change. तो आठ जो स्टेट्स हैं हमारी वो नॉर्थ ईस्ट रीजन की, आप सबको पता है, अरुणाचल, असम वगैरह, ठीक है। तो इनमें क्या हो रहा है ना, ड्रामेटिक चेंजेस हो रही है। मतलब क्या हो रहा है, एक के बाद जो है वो एक ड्रामेटिकली चेंज हो रही है। ड्रामेटिकली मतलब होता है कि कभी कुछ चेंज हो रहा है, कभी कुछ चेंज हो रहा है, मतलब चेंजेस जो है वो कॉन्टीन्यूसली होती जा रही हैं। आगे क्या लिखा हुआ है, it has several, it has overcome several but not all security challenges and is now heading towards economic development. आपको पता है जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स है ना, वहाँ काफ़ी ज़्यादा जो है वो चैलेंजेस रहते थे, ठीक है, बहुत ज़्यादा सिक्योरिटी चैलेंजेस रहते थे। तो अभी क्या हुआ है, इट हैज़ ओवरकम, मतलब अभी वो धीरे धीरे बाहर आ रहा है इन चैलेंजेस से, मतलब सभी चैलेंजेस से तो बाहर नहीं आया, लेकिन बहुत सारे चैलेंजेस जो है वो उसने पार कर दिए हैं। And is now heading towards economic development, और तेज़ी से अभी जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स है ना वो इकोनॉमिक डेवलपमेंट की तरफ बढ़ रही हैं, ठीक है। Poli-, political changes have been helpful, तो जो भी वहाँ पे पॉलिटिकल चेंजेस हो रही है ना वो काफ़ी ज़्यादा जो है वो मदद कर रही हैं। आपको पता होगा जितने भी वहाँ के जो टेररिस्ट ग्रुप हैं, जो बीजेपी की जो गवर्नमेंट है वो उनके साथ जो है वो बातचीत करने की कोशिश कर रही है, मेडिएशन के थ्रू जो है वो उनको थोड़ा सा शांत करने की कोशिश कर रही है। तो ये जो पॉलिटिकल चेंजेस है ना ये काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल हैं। So is the extensive web of linkages with neighbouring Bangladesh. जैसे जो हमारा जो लिंक बढ़ रहा है ना बांग्लादेश के साथ, वो भी जो है वो काफ़ी ज़्यादा एक-, मतलब क्या है हमारे लिए हेल्पफुल है। एक्सटेंसिव क्या होता है, मतलब जो ज़्यादा से ज़्यादा होना, तो मतलब जितना ज़्यादा हमारा जो लिंक बढ़ रहा है धीरे धीरे बांग्लादेश के साथ, वो भी जो है वो हमें हेल्प कर रहा है, जैसे हमें पॉलिटिकल चेंजेस जो है वो हेल्पफुल कर रही हैं।
उसके बाद क्या लिखा हुआ है, besides Japan has emerged as a significant development partner for both India and Bangladesh. और जापान भी मैंने स्टार्टिंग में बताया था, तीन कंट्रीज जो है ना वो हेल्प कर रही हैं नॉर्थ ईस्ट रीजन को जो है वो ग्रो करने में। तो जो जापान है ना वो भी इमर्ज उभर के आ रही है, एक ए, मतलब एक पार्टनर बना हुआ है इंडिया, इंडिया के लिए और बांग्लादेश दोनों के लिए जो है वो जापान भी एक जो है वो पार्टनर बना हुआ है। The third India Japan intellectual dialogue hosted by Asian Confluence in Agartala Tripura was an ideal opportunity to access the evolving thinking of experts and policy makers. तो अभी जो थर्ड जापान इंटेलेक्चुअल जो डायलॉग है ना वो होस्ट किया जा रहा है एशियन कॉन्फ्लुएंस के द्वारा, ठीक है। तो ये कहाँ हो रहा है, अगरतला में हो रहा है, त्रिपुरा में। यहाँ ये एक अपॉर्चुनिटी की तरह बन रहा है, ठीक है। इसमें हम लोग क्या कर सकते हैं, एक्सेस कर सकते हैं, मतलब देख सकते हैं जो इवॉल्विंग थिंकिंग है ना एक्सपर्ट्स की, मतलब जो चेंज हो रही है थिंकिंग, जो एक्सपर्ट्स लोग हैं, ठीक है, और जो पॉलिसी मेकर्स हैं जो पॉलिसी बनाते हैं, तो हम लोग उनको एक्सेस कर सकते हैं। मतलब उनको एक्सेस का मतलब होता है किसी को जांचना या परखना कि वो अच्छे से पॉलिसी बना रहे हैं या फिर जो भी हो रहा है मतलब डेवलपमेंट पर्पज़ से वो सही तरीके से हो रहा है या नहीं हो रहा है, उस चीज़ को हम लोग एक्सेस कर सकते हैं। कहाँ पे, जो अभी जॉइंट जो है वो जो डायलॉग होने वाला है जापान और इंडिया के बीच में, ठीक है। उसके बाद क्या लिखा हुआ है, it showed that current decade may produce path breaking changes in the north east. तो ये हमें क्या दिखाता है, ये जो अभी चेंजेस हो रही है ना, ये हमें दिखाता है कि जो हमारा अभी जो करंट डेकेड चल रहा है ना, मतलब दस साल का जो पीरियड चल रहा है ना, वो क्या करेगा, बहुत सारी चेंजेस लेके आएगा नॉर्थ ईस्ट में, bringing the troika of Bangladesh, India and Japan close closer. और ये जो तीनों कंट्रीज है ना, इंडिया, बांग्लादेश और जापान, इन तीनों को एक साथ मिलके जो है वो इकट्ठा करके लाएगा। उसके बाद क्या है, विजन एंड अपॉर्चुनिटी। विजन मतलब होता है लक्ष्य, ठीक है, और अपॉर्चुनिटीज तो आपको पता ही है। One of the most important projects is the development of Matarbari deep sea port on the south eastern coast of Bangladesh. तो अभी जो इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है वो कौन सा है, डीएसपी, जो कहाँ पे बन रहा है, south eastern coast of Bangladesh पे बन रहा है। It is being constructed with Japanese assistance and is scheduled to be operational in 2027। Assistance का मतलब होता है हेल्प, तो ये किसकी हेल्प के द्वारा कंस्ट्रक्ट किया जा रहा है, जापान, जापान जो कंट्री है उसकी हेल्प से कंस्ट्रक्ट किया जा रहा है। और ये कब से शुरू होगा, चालू होगा, 2027 के बाद ये ऑपरेशन में आ जाएगा। A recent ASCON study envisages this port to be a game changer. Envisages का मतलब क्या होता है ना, कोई चीज़ को प्रेडिक्ट करना या फिर इमेजिन करना, उसको बोलते हैं एनविसेजेस। तो ये जो अभी जो एस्कॉन जो रिसेंट स्टडी हुई है ना एस्कॉन की, तो उन्होंने ये प्रेडिक्ट किया है कि ये जो पोर्ट होगा ना, ये जो बंदरगाह होगा, वो एक गेम चेंजर की तरह काम करेगा, मतलब बहुत सारी जो है वो डेवलपमेंट लेके आएगा, चेंजेस लेके आएगा।
टू बी ऑप्टिकली वाइमेबल, तो ऑप्टिमली का मीनिंग क्या होता है ना, जो जिस तरीके को आप किसी बेस्ट तरीके से कर सकते हो, मतलब इन दी बेस्ट और मोस्ट फेवरेबल वे, मतलब किस तरीके किसी काम को इस तरीके से करना कि वो आपने सबसे अच्छे तरीके से किया, उसको बोलते हैं to be optimally viable. Viable का मीनिंग क्या होता है ना, that can be done, that will be successful, मतलब जिसको किया जा सके, ठीक है, उसको बोलते हैं वाइएबल। तो क्या है, अगर हम लोग इस तरीके से देखें ना कि मतलब कैसे बेस्ट हो सकता है, टू बी ऑप्टिमली वाइएबल मतलब कैसे हम लोग जो है वो बेस्ट काम कर सकते हैं या फिर हमारे लिए जो है वो बेस्ट हो सकता है। The port have to cater to the needs of Bangladesh and India's north east. Cater का मतलब क्या होता है ना, सर्व करना। तो अगर हम लोग देखें तो ये जो पोर्ट है ना वो क्या करेगा, जो सर्व करेगा। सर्व का मतलब होता है किसी को सर्व करना या फिर किसी चीज़ को चलाना। तो ये जो ज़रूरतें हैं ना बांग्लादेश और इंडिया के नॉर्थ ईस्ट की, उनको पूरा करेगा। कौन सा पोर्ट? डीएसपी पोर्ट, जिसके बारे में हमने ऊपर में बात की। तो अगर हम लोग ऑप्टिमली वाइएबल तरीके से देखें कि बेस्ट यूज़ क्या हो सकता है इसका, ठीक है, तो ये क्या करेगा, बांग्लादेश और जो इंडिया की जो नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स की नीड्स हैं उनको पूरा करेगा। This long-term vision is for Bangladesh and the Northeast to become a hub and key industrial corridor of this region, serving a population of 220 million. तो ये जो लॉन्ग टर्म विजन है ना, मतलब हमारा जो लक्ष्य है ना, ये बांग्लादेश के लिए है और नॉर्थ ईस्ट के लिए है। To become a hub, hub का मतलब होता है मेन चीज़, सेंट्रल पार्ट बनना किसी चीज़ का। And key industrial corridor, corridor मतलब होता है जो दो कंट्रीज को या फिर दो प्लेसेस को लिंक करता है ऑफ दिस रीजन। तो इसको क्या माना जा रहा है, एक मेन केंद्र माना जा रहा है ये जो कॉरिडोर है, ये जो विजन है हमारा डीएसपी का, कि ये क्या करेगा, एक मेन हब माना जा रहा है इसको की इंडस्ट्रियल कॉरिडोर का, मतलब जो कनेक्ट करता है दो प्लेसेस को, और जो कितनी पॉपुलेशन को सर्व करेगा, लगभग 220 मिलियन पॉपुलेशन को सर्व करेगा। उसके बाद क्या लिखा हुआ है, Hiroshi Suzuki Japan's ambassador to India emphasized at the conference that while increased connectivity of roads and railways is important, it is not enough without the creation of regional industrial value chains. तो जो जापान के जो एम्बेसडर है ना इंडिया में, उन्होंने क्या बोला, एम्फोसिस का मतलब होता है किसी चीज़ पे जोर देना। तो उन्होंने एक कॉन्फ्रेंस पे जोर दिया कि दैट वाइल इंक्रीजिंग कनेक्टिविटी, मतलब हम लोग जब कनेक्टिविटी को इंक्रीज कर रहे हैं, रोड्स बना रहे हैं, रेलवे बना रहे हैं, ये तो इंपॉर्टेंट है, ठीक है, it is not enough without the creation of regional industrial value chain. लेकिन हमें क्या करना पड़ेगा, एक रीजनल इंडस्ट्रियल वैल्यू चेन बनानी पड़ेगी, मतलब इंडस्ट्रीज को कनेक्ट करना पड़ेगा, एक दूसरे के साथ कनेक्शन में जो है वो काम करना पड़ेगा। सिर्फ रोड्स बना के या फिर रेलवे ट्रैक बना के ये सिर्फ इनफ नहीं है, ठीक है। उसके बाद क्या है, hence rapid industrialisation in the sectors where north east enjoys a competitive advantage assume significance. तो क्या है, रैपिड का मतलब होता है ज़्यादा से ज़्यादा इंडस्ट्रियलाइज होना। In the sectors where north east enjoys competitive advantage, जहाँ पे जो है वो नॉर्थ ईस्ट को जो है वो एडवांटेज है, ठीक है। तो क्या करना, रैपिड इंडस्ट्रियलाइजेशन उन सेक्टर्स में जहाँ पे नॉर्थ ईस्ट जो है वो कॉम्पिटिटिव तरीके से जो है वो जिसको उसको एडवांटेज है, फ़ायदा है, वो क्या बताता है हमें, अज्यूम सिग्निफिकेंस, उससे हमें जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है, ठीक है।
उसके बाद क्या है, This plan is sound because it ensures that new connectivity links will be fully utilized and productivity. ये जो प्लान है ना वो साउंड दिख रहा है, मतलब अच्छा दिख रहा है, क्योंकि ये इंश्योर कर रहा है, मतलब पुष्टि कर रहा है कि that the new connectivity links will be fully, fully utilized। मतलब जो अभी हम लोग न्यू कनेक्टिविटी कर रहे हैं नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स को, मतलब नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स की बाकी कंट्रीज़ के साथ, वो फुली यूटिलाइज्ड होगी और प्रोडक्टिव होगी। Roads and ports must be accompanied by job opportunities that can come only for new industrial enterprises set up with national and foreign investment. और जो रोड और जो पोर्ट्स बन रहे हैं ना, इससे क्या होगा, नई नई जॉब अपॉर्चुनिटीज़ भी साथ में आएंगी। अकम्पनीड का मतलब होता है साथ में आना, तो नई नई जॉब अपॉर्चुनिटीज़ भी निकलेंगी। देखो यार अभी लिंक मतलब लिंकेजेस बढ़ेंगे और इंडस्ट्रीज़ बढ़ेंगी, डेवलपमेंट होगी, तो उससे जॉब अपॉर्चुनिटीज़ भी आएंगी। That can can come only for a new industrial enterprise. वो किसके लिए आएंगी, जो नए नए एंटरप्राइजेस होंगी, नई नई इंडस्ट्रीज़ खुलेंगी, वहाँ पे जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा जॉब अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट होंगी, setup with national and foreign investment. किसके थ्रू होगी, नेशनल और फॉरेन इन्वेस्टमेंट के through. A joint focus on comprehensive connectivity and accelerating industrialization in Bangladesh and Northeast is likely to be a priority. Priority का मतलब होता है किसी को जो है वो महत्व देना। तो क्या होगा, हमारा जो जॉइंट फोकस होगा ना तीनों कंट्रीज़ का, वो क्या होगा, इंडस्ट्रियलाइजेशन करना, कहाँ पे, बांग्लादेश में और नॉर्थ ईस्ट में। ये हमारी टॉप प्रायोरिटी होगी, ठीक है। मतलब हमारी जो है वो ऐसा लग रहा है कि इसको हम लोग जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो इंपॉर्टेंस देंगे। The North East is blessed with vast natural resources. आपको पता है नॉर्थ ईस्ट में जो है वो काफ़ी ज़्यादा नेचुरल रिसोर्सेज हैं। It is a strategic location sharing borders with Nepal, Bhutan, China, Bangladesh and Myanmar is an asset. देखो ये इतनी सारी कंट्रीज़ के साथ जो है वो अपना बॉर्डर शेयर करता है ना, तो ये एक हमारे लिए क्या है, एक एसेट है, ठीक है, हमारे लिए बहुत फ़ायदेमंद चीज़ है। एसेट का मतलब क्या होता है, जिसके थ्रू आप जो, आप लोग जो है वो अर्निंग कर सकते हो, आपको फ़ायदा दे सकता है। Creating value chains and manufacturing products should encompass diverse sectors such as agro-processing, man-made fibers, handicrafts, assembly of two-wheelers and perhaps mobile phones and pharmaceuticals. तो क्या है फार्मास्यूटिकल, सॉरी, तो क्या है, तो अगर हम लोग क्या करेंगे, वैल्यू चेन्स को बढ़ाएंगे, मतलब लिंक करेंगे एक दूसरे की इंडस्ट्री के साथ मिलके काम करेंगे, तो उससे क्या होगा ना, उसके क्या होगा, शुड एनकम्पोज। एनकम्पोज का मतलब होता है सराउंड एंड हैव और होल्ड समथिंग कॉज टू टेक प्लेस। तो इसका मतलब क्या होता है ना, to include different types of things, मतलब जिसमें बहुत ज़्यादा अलग-अलग प्रकार की चीज़ें होना, उसको बोलते हैं एनकम्पोज। तो अगर वैल्यू चेन्स बनेंगी, मैन्युफैक्चरिंग प्रोडक्ट्स बनेंगे, तो उनके साथ क्या होगा ना, एग्रो प्रोसेसिंग है, मैन मेड फाइबर्स हैं, जो कपड़े हैं, हैंडीक्राफ्ट्स है, असेंबली है टू व्हीलर्स की, मोबाइल फोन्स की, ये सब चीज़ें जो है वो भी बढ़ेंगी। The population with its good education already excels in the service sector. तो जो लोग पढ़े लिखे हैं वो एजुकेशन सेक्टर में काम कर सकते हैं, ड्राइंग पोटेंशियल इन्वेस्टर अटेंशन, और जो इन्वेस्टर होंगे उनकी अटेंशन को भी जो है वो सीक कर सकते हैं, मतलब उनकी अटेंशन को भी जो है वो पा सकते हैं।
अब चैलेंजेस क्या है उनके बारे में हम लोग बात करेंगे। Of course there are challenges that can be addressed by expanding policy convergence and taking people along. तो कुछ चैलेंजेस भी हैं जिन्हें हमें एड्रेस करना होगा अपनी पॉलिसी को एक्सपेंड करके, ठीक है, जो कन्वर्ज की हुई है, एंड टेकिंग प्लेस अलोंग, और लोगों को पीपल अलोंग, और लोगों को जो है वो हमें साथ में लेके चलना होगा। Also Japan as a single investor in the North East is unworkable. सिर्फ जापान अगर इन्वेस्ट करेगा नॉर्थ ईस्ट में, मतलब अगर सिंगल इन्वेस्टर रहेगा तो ये हमारे लिए ज़्यादा काम नहीं करेगा, ठीक है। बाकी कंट्रीज़ को भी हमें जो है वो इन्वॉल्व करना पड़ेगा। Indian companies must invest, Indian companies जो है उनको भी इन्वेस्ट करना पड़ेगा, सिर्फ जापान के इन्वेस्ट करने से नहीं होगा। India must ease restrictions on the flow of investment from Bangladesh, और जो हमने रेस्ट्रिक्शंस कुछ लगाई हुई हैं बांग्लादेश से उसको भी हमें आसान करना पड़ेगा, ठीक है। जो बांग्लादेश से इन्वेस्टमेंट आती है ना उसे हमें आसान करना पड़ेगा ताकि बांग्लादेश भी जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्ट कर सके इंडिया में। The three government should also forge closer linkages of economic cooperation. Forge का मतलब होता है बनाना। तो ये जो तीन गवर्नमेंट्स है ना, बांग्लादेश की, इंडिया की, जापान की, इनको बनाना पड़ेंगे close linkages of economic cooperation, मतलब एक दूसरे के साथ मिलके काम करना पड़ेगा। An important argument was advanced by Bangladesh Shahriar Alam, Minister of State for Foreign Affairs. He stressed that Dhaka and New Delhi have succeeded in almost restoring the pre-1965 infrastructure connectivity between India and Bangladesh. तो इनके जो मिनिस्टर ऑफ स्टेट्स है ना, उन्होंने इस बात पे जोर दिया कि जो न्यू दिल्ली है, मतलब जो इंडिया और बांग्लादेश है ना, उन्होंने लगभग अपने जो पुराने उनके जो रिलेशंस होते थे ना, पुरानी जो इंफ्रास्ट्रक्चर कनेक्टिविटी होती थी ना उन इन दो देशों के बीच, उसको लगभग इन्होंने रिस्टोर कर दिया है, जैसे 1965 में होती थी, ठीक है। And are now going beyond it, और अभी हम लोग जो है वो उससे भी आगे बढ़ रहे हैं, मतलब कनेक्टिविटी को और बढ़ा रहे हैं। But Mister Alam added Bangladesh which has facilitated so much connectivity. Facilitated का मतलब होता है किसी चीज़ को आसान करना या किसी चीज़ की सुविधा प्रोवाइड करना। तो ये जो उनके मिनिस्टर हैं वो बोल रहे हैं कि बांग्लादेश जिसने जो है वो काफ़ी ज़्यादा जो फैसिलिटी प्रोवाइड की है, कनेक्टिविटी की है, now needs reciprocity from other countries, मतलब अभी उसको जो है वो बाकी कंट्रीज से भी जो है ना वो हेल्प की ज़रूरत है, ठीक है। उसके बाद क्या लिखा हुआ है, रेसिप्रोसिटी का मतलब होता है बाकी मतलब दूसरी जगहों से भी जो है वो हेल्प की ज़रूरत है, so that it is better connected with other neighbours, ताकि वो दूसरी कंट्रीज़ के साथ भी जो है वो अच्छे से कनेक्ट हो सके। By facilitating it India can assist Bangladesh in becoming an integral part of the Act East policy. तो ठीक है, अगर हम लोग जो है वो फैसिलिटेट करेंगे किसको, बांग्लादेश को हेल्प प्रोवाइड करेंगे ताकि वो बाकी कंट्रीज़ के साथ भी कनेक्ट हो सके, तो इंडिया जो है वो बांग्लादेश को क्या कर सकती है, असिस्ट कर सकती है। India can assist Bangladesh असिस्ट का मतलब क्या होता है? किसी को हेल्प प्रोवाइड करना in becoming an integral part of the Act East policy. तो हमारी जो ईस्ट की पॉलिसी है ना, उसका पार्ट भी बन सकता है Bangladesh. Two additional points require consideration, तो दो और पॉइंट्स हैं जिन पे हमें गौर करने की ज़रूरत है। First, when issues of regional cooperation and integration are discussed, scant attention seems to be paid to the Bay of Bengal initiative for multi-sectoral technical and economic cooperation. तो क्या है इसमें, ये जो बिम्सटेक है ना, इसके, इसके बारे में आप लोग पढ़ के आओगे। इसमें जो है वो नीचे की जो कंट्रीज़ है ना, जैसे इंडिया हो गया, भूटान हो गया, ठीक है, मतलब जो लास्ट की जो हमारी जो नॉर्थ ईस्ट साइड की जो बॉर्डरिंग कंट्रीज है ना, वो आती है भूटान, नेपाल, म्यांमार, ठीक है। तो बिम्सटेक के बारे में आप लोग जितनी भी इसकी कंट्रीज है उसका मुझे आप लोग जवाब जो है वो कमेंट बॉक्स में दोगे, ठीक है। तो क्या है हमारा जो हमें दो और पॉइंट्स पे फोकस करने की जरूरत है। कौन से पॉइंट? जब भी when issues of regional cooperation and integration are discuss, मतलब जब भी हम लोग जो है वो रीजनल कॉपरेशन के बारे में डिस्कस करते हैं, रीजनल कॉपरेशन मतलब जो साउथ ईस्टर्न रीजन है, नॉर्थ ईस्ट ईस्टर्न रीजन है एशिया का, ठीक है, जब हम उसके बारे में डिस्कस करते हैं ना, तो स्कैंट का मतलब होता है कम फोकस करना, ठीक है। तो क्या लिखा हुआ है, scant attention seems to be paid to the BIMSTEC. तो ये जो बिम्सटेक है ना, इस पर कम अटेंशन मतलब फोकस किया जाता है। ये जो है वो सात कंट्रीज़ का ग्रुप है, इन्होंने बनाया हुआ था ताकि वो क्या करेंगे, इकोनॉमिक कोऑपरेशन करेंगे, कनेक्टिविटी को बढ़ाएंगे। लेकिन ये जो बिम्सटेक ऑर्गेनाइजेशन है ना, इस पर कम फोकस किया जाता है, ठीक है। तो इस पर हमें ज़्यादा फोकस करने की जरूरत है, विच इज़ सेल्फ डिफीटिंग, जो क्या है हराने वाला है, मतलब जो क्या है डेवलपमेंट पे हमारे रिस्ट्रिक्ट कर सकता है, उसको रोक सकता है। तो इसलिए हमें जो है वो बिम्सटेक के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा चर्चा करनी पड़ेगी, क्योंकि ये ग्रुप जो है वो इसीलिए बनाया गया था ताकि इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो सके। This must change so that the grouping progress towards its vision of establishing the BIMSTECs, ठीक है। तो इसे चेंज होना चाहिए, हमें ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करना चाहिए बिम्सटेक के ऊपर ताकि जो हमारा विजन है, ठीक है, उसको हम लोग पूरा कर सकें। Second, the goal of connecting a large part of South Asia with South East Asia requires a astute pilot. अब ये एस्टीट्यूट का मीनिंग क्या होता है, ये भी आप लोग लिख सकते हो। एस्टीट्यूट का मीनिंग होता है जो काफ़ी चालाक हो या फिर अच्छा हो। तो सेकंड क्या है, the goal of connecting to a large part of South Asia with, तो अगर हमें जो साउथ एशिया का जो पार्ट है, अगर हमें उसे ईस्ट एशियन कंट्रीज के साथ कनेक्ट करना है, तो उसके लिए हमें एक अच्छी पायलट चाहिए। पायलट मतलब जो गाइड कर सके, अच्छी पॉलिसीज चाहिए। This leadership can come from a triad of Bangladesh, India and Japan. ये जो लीडरशिप है ये कहाँ से आ सकती है? बांग्लादेश अगर इंडिया और जापान मिलके काम करेंगे। A B I G forum should be launch. Forum, forum ये जो बी आई जी है ना, बांग्लादेश, इंडिया और जापान, इनकी एक संस्था बननी चाहिए, ठीक है। ये लिखा हुआ है आथर ने, at a level of foreign ministers, ताकि फॉरेन मिनिस्टर के ऊपर हम लोग जो है वो डिस्कशन कर सकें, जो फॉरेन मिनिस्टर्स हैं सभी कंट्रीज़ के वो मिलके डिस्कशन कर सकें। A move that will be welcome in the North East, ये एक ऐसा मूव होगा ना जो नॉर्थ ईस्ट में जो है वो वेलकम किया जाएगा।
तो ये था यार आज का the Hindu editorial article. एक एक लाइन को मैंने आपके लिए हिंदी में एक्सप्लेन किया है। अब आपको कुछ समझ में नहीं आता है, अगर आपको कुछ चेंजेस चाहिए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के दे सकते हो। मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ यूट्यूब पे आपको ऐसा सेशन कहीं पे भी नहीं मिलेगा। PDF मैं आपको TELEGRAM लिंक में दे दूंगा, उसको आप लोग सब्सक्राइब कर लेना और एक दो बार इसको खुद से पढ़ने की कोशिश करना। अगर पहले आपको आधा घंटा लगेगा ना, लगता था ना, अभी आपको दस मिनट ही लगेगा, ठीक है। तो आपकी हेल्प के लिए मैंने ये लगाया, आप भी मेरी हेल्प कर लो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को दबा दो ताकि जब भी मैं नेक्स्ट वीडियो डालूँ आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। जय हिंद।